नमस्कार दोस्तों, मैं VIVEK MAHESHWARI आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब के चैनल पर। जैसा कि आप लोगों को पता है, कल से मतलब 8 JULY 2020 से एसआई के INTERVIEW शुरू हो गए हैं। तो अभ्यर्थियों से मेरी बात हुई है, जिन्होंने जो जो प्रश्न मुझे भेजे हैं, ये वीडियो नंबर 2 है जिसमें मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। आपको सबसे पहले 5 बड़ी चीज़ों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। मैंने पिछले वीडियो में भी कवर किया था। राजस्थान की जो कला संस्कृति उसके बारे में आपकी डेप्थ में जानकारी होनी चाहिए। आपके ज़िले के बारे में आपको डेप्थ जानकारी होनी चाहिए। अगर आप किसी सेवा में कार्यरत हैं तो वो ज़िले के बारे में भी आपकी जानकारी होनी चाहिए। करंट अफेयर से आप वाकिफ़ होने चाहिए, बिल्कुल यहाँ से प्रश्न उठते हैं। पॉलिटी, जो प्रशासनिक व्यवस्थाएं हैं, संविधान है, उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। राज्य सरकारों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। प्रशासन, स्थानीय प्रशासन के बारे में जानकारी होनी चाहिए। और हॉबी, अगर आप हॉबी लिखते हैं तो आपको उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। अब आपको बात करें चार मुख्य बातों की। पहली, आपकी शिक्षा एवं विषय। टेंथ के बाद आपने कौन सा सब्जेक्ट लिया है उससे लेकर बीए, एमए जो आपने करी है, नेट करी है, जेआरएफ करी, उसके बारे में जो भी आप जानकारी देते हैं वहाँ पर, उससे प्रश्न उठना लाजमी है। वहाँ से प्रश्न उठेगा ही उठेगा और आपको उसके उत्तर आने चाहिए। अगर आप ये बोलते हैं कि मैंने वन वीक सीरीज से पढ़ के दिया एग्जाम, तो आपकी बहुत बड़ी गलती है कि अगर आप वन वीक सीरीज बोलते हैं वहाँ पढ़ के, क्योंकि अगर आप एमए करते हैं और एक विषय के विशेषज्ञ हैं आप, अगर नेट जेआरएफ करते हैं और फिर अगर आप ऐसे जवाब देते हैं तो मेरे नज़र में वो गलत कहलाएगा। वर्तमान में क्या कर रहे हो इससे संबंधित प्रश्न, अगर आप कोई जॉब करते हैं तो उससे संबंधित प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे कि इस बंदे को नॉलेज तो है अपने काम का या नहीं है। आपके क्षेत्र से संबंधित प्रश्न, जिस जिले से बिलोंग करते हो, जिस तहसील से बिलोंग करते हो, अगर वो फेमस है या नहीं भी है तो आपको वहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे भीलवाड़ा, भीलवाड़ा में क्या समस्याएं हैं, पानी की समस्या जैसे भीलवाड़ा की पहले थी, मानसून, इसके अलावा यहाँ से क्या-क्या चीज़ें एक्सपोर्ट होती है, और आपके वस्त्र नगरी क्यों कहलाता है, खनिजों का अजायब घर, मतलब पूरा का पूरा ये खनिज ज़्यादा मिलते हैं, तो ऐसे प्रश्न आपसे उठना लाजमी है। पुलिस से संबंधित प्रश्न, क्योंकि आप लोगों को पता है आप जा कहाँ रहे हो, ऐसा ही सब इंस्पेक्टर बनोगे तो गृह विभाग जो है उसमें पुलिस अधिकारी बनोगे आप, तो उससे संबंधित प्रश्न तो आपको आने ही चाहिए। जैसे पुलिस के क्या कर्तव्य हैं, क्यों आना चाहते हो, चुनौतियां क्या है पुलिस की, अधिकारी आपको फोर्सफुली अगर इलीगल काम करने के लिए कहेगा तो आप क्या करोगे, इस प्रकार से जो आपका मानसिक लेवल चेक कर सके ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। अब देखो जो जो प्रश्न पूछे एक लिस्ट बना ली है, क्या क्या प्रश्न पूछे गए हैं मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। कक्षा 10-12 आपने कहाँ से की, इसका मेन उद्देश्य क्या था, आपको क्रॉस वेरीफाई करना कि वो बंदा वही है जो इसमें लिखा हुआ है, वही बंदा आया है या नहीं है। विद्यालय का क्या नाम था, सब्जेक्ट क्या रहा आपका, विद्यालय का काम यदि किसी व्यक्ति विशेष या संस्था विशेष पर है तो उसका पूरा मतलब क्या होता है। जैसे मेरा जब INTERVIEW था एमएलवी गवर्नमेंट कॉलेज से करा, तो एमएलवी का पूरा नाम क्या है? माणिक्यलाल वर्मा था, तो उन्होंने माणिक्यलाल वर्मा से वहां पर क्वेश्चन उठा लिए। तो आपके दिमाग में ये बात रहनी चाहिए। ग्रेजुएशन किस सब्जेक्ट से करी और फिर सब्जेक्ट से प्रश्न किए जाएंगे। अधिकतर बीए वाले होते हैं, एमए वाले होते हैं, तो उनके, उनसे ज़्यादा प्रश्न होते हैं। अपने व्यक्तित्व के बारे में प्रश्न ज़्यादा पूछे गए हैं, जैसे आप पुलिस में क्यों आना चाहते हो, ये तो हॉट टॉपिक रहता है हमेशा। कोई सा भी INTERVIEW में जाओगे तो आपको आरएस में क्यों आना चाहते हो, ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। आप पुलिस में आकर क्या नवाचार कर सकते हो, अपने जीवन का दर्शन क्या है, पुलिस के प्रति लोगों में नकारात्मकता है उसे कैसे दूर किया जाए। तो देखो जो कोरोना आया है उसके बाद पुलिस के, पुलिस के बारे में सकारात्मकता ज़्यादा आई है लोगों में, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट लिखना चाहिए या बताना चाहिए वहाँ पर। आगे पांचवा क्वेश्चन, सिचुएशन बेस्ड प्रश्न भी किए जा सकते हैं आपसे। जैसे मान लो आप किसी थाने के एसएचओ हैं और आपके क्षेत्र में कोई एक्सीडेंट होने पर किसी व्यक्ति की तत्काल मृत्यु हो जाने पर आक्रोशित भीड़ ने रोड जाम कर दिया और तब और शव रखकर राजकार्य में बाधा डाल रहे हैं, तब आप क्या करोगे? नॉर्मल समाधान से वो नहीं मान रहे हैं लोग बाग, तो आप क्या करोगे? तो ऐसे प्रश्नों में आपकी जो प्रत्युत्पन्न मति है, आपकी जो बुद्धि काम करती है वो सबसे ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आप अगर रटा रटाया ले जाओगे तो यहाँ पर बोल ही नहीं पाओगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। स्मार्ट पुलिस क्या है? सातवां क्वेश्चन, नया जल शक्ति मंत्रालय जोधपुर वालों से प्रश्न है, मतलब आपके डिस्ट्रिक्ट की जो इंपॉर्टेंट चीजें होगी वो आपके वहां पर पूछ ली जाएगी। आठवां क्वेश्चन, 59 चीन ऐप को अभी बैन करने का क्या करना होगा, जबकि पहले ही बैन करना चाहिए था, मतलब क्यों करी गई है बैन, और अगर अब करिए तो अब क्यों करिए, पहले क्यों नहीं करी गई है, ये बारे इस बारे में पूछा गया। अक्षय योजना क्या है? दसवां, राज्यसभा और लोकसभा के चुनाव की जो प्रक्रिया है और उसको सीटों का निर्धारण कैसे होता है। मैंने आपको बताया ना कि पॉलिटी हॉट टॉपिक रहता है। राजस्थान आर्ट एंड कल्चर के बाद पॉलिटी से बहुत सारे प्रश्न उठते हैं, इसलिए आपको आना चाहिए। कोरोना और कोविड में क्या अंतर है? देखो है तो एक ही, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए ये नाम किसके द्वारा दिया गया है, ठीक है। कोरोना वायरस डिजीजेज, ये नाम किसके द्वारा दिया गया और कोरोना का शॉर्ट नाम है, तो ये आपको पता होना चाहिए। सुकरात के गुरु कौन थे? अब आप ये टेंशन मत लेना कि आपसे भी सुकरात के गुरु के बारे में पूछा जाएगा, हो सकता है कोई सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हो उससे पूछा गया हो ये प्रश्न, ठीक है। तेरहवां, बीए जिनका सब्जेक्ट रहा है उनको पॉलिटिकल में पंथ निरपेक्ष धर्म निरपेक्ष में अंतर पूछा गया है। और प्रेम्बल जो है आपका, प्रेम्बल नहीं है प्रियम्बल जो है आपका, में अमेंडमेंट कब क्या जोड़ा गया, अमेंडमेंट कब हुआ प्रियम्बल में, आपका जो, अ, अ, प्रियम्बल है, प्रस्तावना जो है संविधान की, हम भारत के लोग से जो शुरू होती है, उसमें कब क्या जोड़ा गया है। केशवानंद वाला जो मामला है बहुत इंपॉर्टेंट है। संविधान में अब तक कितने अमेंडमेंट किए जा चुके हैं और अंतिम के संदर्भ में, अंतिम किस संदर्भ में था, अंतिम जो संविधान में अमेंडमेंट हुआ है वो किस संदर्भ में था, वो 101वां था कि 102वां था, 103 था, 104 था, जो भी था आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। चौदहवां, एक मीटर बराबर, अब ये कोई होगा किसी पर्टिकुलर जॉब में करता होगा, उससे पूछा गया है कि एक मीटर बराबर कितने सेंटीमीटर होते हैं या जो भी पूछा था उससे, ठीक है। साइंस वालों, वालों से आर्क, आर्किमिडीज का जो सिद्धांत है, बर्नौली प्रमेय जो है, उनके बारे में पूछा गया है।
सोलहवां मानसून के संदर्भ में भी क्वेश्चन किए गए। मानसून, जैसा कि आपको पता है कि अभी मानसून का समय चल रहा है, अखबार में डेली आ रहा है कि भैया बंगाल की खड़ी वाला मानसून आ गया कि अरब सागर वाला मानसून आ गया, तो इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। ये सब आपके अखबार से ही निकले हुए प्रश्न है अधिकतर। राजश्री योजना के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए जो कि वसुंधरा राजे जी शुरू करके गई हैं। मेरे इस चैनल पर आपको अधिकतर योजनाएं मिल जाएगी, अगर आपने कहीं नहीं देखी हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। जल स्वावलंबन, खड़ीन, जल स्वावलंबन और खड़ीन, जल स्वावलंबन योजना भी वसुंधरा राजे जी शुरू करके गई थी। खड़ीन जो है आपके परंपरागत जल प्रबंधन का वो स्रोत है, मतलब वो परंपरागत जल संरक्षण की तकनीक है ये, ठीक है। और एक राजस्थानी कहावत बोली और पूछा ये किससे संबंधित है, तो आपको ये आना चाहिए। ये सारी चीज़ें अभी कल 8 जुलाई को पूछी गई है और भी बहुत सारी चीज़ें पूछी जा सकती है, बट आपको ये पांच चीज़ें तो याद रखनी ही चाहिए। एक, आपको आपके ज़िले के बारे में बेहतरीन जानकारी होनी चाहिए। दूसरा, राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर के बारे में बेहतरीन जानकारी आपको होनी चाहिए। तीसरा और मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ कि जो पॉलिटिकल सिनेरियो अभी चल रहा है, जो भी आपके पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स में चल रहा है, भले वो मध्य प्रदेश की सरकार हो, राजस्थान की सरकार हो, या आपके इंडिया गवर्नमेंट जो भी काम कर रही है उसके बारे में। और चौथी और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, करंट अफेयर्स के बारे में आपकी जानकारी होनी चाहिए। वहाँ से ऐसे ऐसे प्रश्न उठ सकते हैं जो आपको नहीं आएंगे, तो आप वहाँ पर फंस सकते हैं। और पांचवी और अंतिम चीज़, जो अखबार आप डेली पढ़ते हैं, जब भी आपका INTERVIEW हो, सुबह 9 बजे हो या दिन में 1:30 बजे हो, आप उस दिन का अखबार बिल्कुल घोट के जाएंगे। अच्छे से आपको पढ़ना है उस अखबार को, क्योंकि वो भी वहीं से ही प्रश्न उठाते हैं। बहुत सारा प्रश्नों का पिटारा लेके नहीं बैठते हैं, उनके दिमाग में कहाँ से प्रश्न आएंगे, जो आप उत्तर देंगे वहीं से प्रश्न वो निकालेंगे। इसलिए आप लोगों को ये जानकारी होनी चाहिए कि हम ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करें जहाँ से वापस प्रश्न आने की संभावना हो और हम वापस उत्तर दे पाएँ, ये हमको जानकारी होनी चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका INTERVIEW बहुत अच्छा हो, आप लोगों का श्योर सिलेक्शन हो, इसी शुभकामनाओं सहित जय हिंद, जय भारत।